Let's discuss stanza 1 and 2 of poem Amanda. Basically इस पोएम में क्या है, एक गर्ल है amanda जिसकी मदर उसे बात बात पर उसकी मिस्टेक्स के लिए टोकती रहती है, पॉइंट आउट करती है, और वो बातें सुनकर उसके मन में, amanda के मन में बहुत सी बातें आती हैं जिनको वो एक्सप्रेस नहीं करती, मन में ही सोचती है, ठीक है, क्योंकि कहीं ना कहीं उसको लगता है कि उसका जो, अ, फ्री रहने का स्पेस उसको नहीं मिल रहा, फ्रीडम नहीं मिल पा रही है, मन में बहुत से उसके विचार आते हैं। एंड एक ख़ास बात है इस पोएम में, आपको मदर के जितनी भी बातें हैं, डायलॉग्स हैं, वो आपको सिंपल स्टैंजास में दिखेंगे, और जितने भी विचार amanda के मन में आते हैं वो आपको ब्रैकेट वाले स्टैंजास में दिखेंगे। वो ब्रैकेट में दिखाने का रीज़न ही यही है कि वो स्टैंजास जो है एक्सप्रेस नहीं हुए हैं, वो सिर्फ amanda ने मन में सोचा है। So let's start with the first stanza. Don't bite your nails Amanda, don't hunch your shoulders Amanda. अब मदर जो है वो amanda को क्या कह रही है कि नेल्स बाइट मत करो, अपने शोल्डर्स को बेंड करो मत करो, ठीक है। हंच का मीनिंग होता है बेंड करना, तो मदर उसको नेल्स बाइट करने के लिए रोक रही है, अपने शोल्डर्स को बेंड करने के लिए रोक रही है। Stop that slouching and sit up straight Amanda. Slouching क्या होता है? लेजी, लेजीनेस जो होती है, आलस टाइप से, ठीक है। तो वो क्या कह रही है, ये आलस छोड़ो और सीधे होकर बैठ जाओ amanda. अब देखते हैं amanda के मन में क्या आता है स्टेंजा 2 में। There is a languid emerald sea. Languid is शांत। क्या कहती है amanda कि एक शांत emerald सी है। Emerald is a greenish gem, ठीक है, तो एक ग्रीन कलर की शांत सी है। Where the sole inhabitant is me, जहाँ पर अकेली, सोल is अकेली, इनहेबिटेंट रहने वाली, जहाँ पर अकेली रहने वाली मैं हूँ। अ mermaid, और खुद, खुद को वो क्या कह रही है, mermaid कह रही है। ड्रिफ्टिंग ब्लिसफुली, और मैं पानी के बहाव के साथ साथ धीरे धीरे आगे की तरफ ब्लिसफुली, हैप्पीली बढ़ती जा रही हूँ। ड्रिफ्टिंग पानी के बहाव से आगे बढ़ते जाना, और ब्लिसफुली हैप्पीली। mermaid होती क्या है, जलपरी होती है, फिशेस की क्वीन जिसको हम कह सकते हैं। तो अब amanda ये सोचती है कि ऐसी जगह होनी चाहिए, क्योंकि वो मदर की डांट सुन रही है तो कहीं ना कहीं उसके मन में आ रहा है कि काश कोई ऐसी जगह हो जो शांत हो। लैंग्वेज इसलिए क्योंकि देखो उसे डांट पड़ रही है तो उसे ऐसा लग रहा है कि शांति नहीं है, तो लैंग्वेज जगह मांग रही है वो जो शांत हो। emerald सी, सम, अ, सी के बारे में सोच रही है वो जहाँ पर कोई भी नहीं है, सोल अकेली रहने वाली, वो अकेली ही, अ, है, mermaid खुद को कह रही है वो, ठीक है। और ड्रिफ्टिंग ब्लिसफुली, और आराम से जो है पानी के बहाव के साथ चल रही है, शांति चाहती है वो एक तरह से, बट ये सारे विचार उसके मन में है, वो एक्सप्रेस नहीं करेगी, ठीक है। poetic devices हम देख लेते हैं। सबसे पहले anaphora, फर्स्ट टू लाइन्स आप देखें, डोंट से स्टार्ट हो रही हैं, है ना, तो there is anaphora. Then metaphor, metaphor इसलिए क्योंकि, अ, जो amanda है उसने अपने आप को mermaid बोल दिया है, mermaid से कंपेयर कर दिया है, बट यहाँ कोई एज और लाइक नहीं आपको नज़र आ रहा, तो डायरेक्ट कंपैरिजन किया, metaphor आपको नज़र आ रहा है। Then आपको repetition भी दिख रहा है, बार बार से वर्ड आ रहा है amanda, ठीक है।
Alliteration आपको नज़र आएगा। Alliteration, stop that slouching and sit up straight. Stop that slouching, S S sound आपको यहाँ पर क्लियरली नज़र आ रही है इस लाइन में। देन आपको यहाँ पर Allusion भी नज़र आ रहा है। Allusion होता है जब कोई फेमस रेफरेंस यूज़ किया जाए, है ना। तो emerald को कह सकते हैं हम, क्योंकि emerald आर फेमस वो कह सकते हो जेम्स होते हैं। सो Allusion यहाँ पर है। और कई बार हम ये भी कह सकते हैं कि mermaid के कारण भी Allusion है, क्योंकि mermaid जो है फेमस हैं, ठीक है। सो जब भी कोई फेमस रेफरेंसेस यूज़ किए जाते हैं तो वहाँ पर हम कहते हैं Allusion है। So this was about first and second stanza. So let's discuss stanza 3 and 4 of poem Amanda. Previously अभी देख के आए हैं stanza 1 and 2 के explanation में कि amanda की मदर उसको पॉइंट आउट करती है चीज़ों के लिए, और इस बात से amanda को कहीं ना कहीं लगता है कि उसके पास फ्रीडम नहीं है और वो फ्रीडम चाहती है, इसलिए वो मन में ऐसा ही सोचती रहती है, है ना। Now let's see the next stanzas. Did you finish your homework Amanda? अब मदर जो है इंक्वायर कर रही है कि क्या तुमने अपना होमवर्क फिनिश किया Amanda. Did you tidy your room Amanda? Now she is also asking, Amanda से ये पूछ रही है कि क्या तुमने अपना जो रूम है वो क्लीन कर लिया है। I thought I told you to clean your shoes Amanda. और वो ये भी कह रही है कि शायद मैंने तुमसे तुम्हारे शूज़ क्लीन करने के लिए कहा था amanda. मीन्स मदर ने कुछ इंस्ट्रक्शंस दिए थे amanda को और वो अब उनके बारे में इंक्वायर कर रही है कि क्या amanda ने वो सब काम कर लिया या नहीं। So let's check stanza 4। अब अगेन ये ब्रैकेटेड है, मीन्स ये amanda के मन में है चीज़ें, वो इसको एक्सप्रेस नहीं करेगी। अब ये सब बातें सुनकर उसके मन में क्या क्या आ रहा है। I am an orphan roaming the street. अब amanda सोच रही है कि वो एक orphan है, orphan जिसके पेरेंट्स नहीं होते, कि वो एक अनाथ है और रोमिंग द स्ट्रीट। अब बिकॉज उसके पेरेंट्स नहीं है तो वो गलियों में एक तरह से घूम रही है या स्ट्रीट में घूम रही है। I pattern soft dust with my hushed bare feet. Hushed silently कर रही है वो, और पैटर्न सॉफ्ट डस्ट मीन्स जो रेत है या धूल मिट्टी पड़ी हुई है उसके अंदर अपने बेयर फीट से, नंगे पैरों से वो क्या कर रही है, कुछ ना कुछ पैटर्न जो है साइलेंटली ड्रॉ कर रही है। देखो ये बिल्कुल कॉन्ट्रास्ट में है, मदर उसको चीज़ें क्लीन करने के लिए कह रही है और उसके मन में विचार है कि वो बाहर फ्रीडम के साथ खेले और मिट्टी वगैरह इन सब चीज़ों के अंदर जाए, है ना। And the silence is golden, the freedom is sweet. अब वो क्या कह रही है, जो साइलेंस है वो प्रीशियस है, जस्ट सो गोल्डन, मतलब गोल्ड की तरह प्रीशियस है। द फ्रीडम इज़ स्वीट, और जो फ्रीडम है वो बहुत ही प्यारी है। अब ये उसे क्यों लगता है कि साइलेंस गोल्डन है या फ्रीडम स्वीट है? देखो फ्रीडम की बात तो हमें पहले भी पता लगी स्टेंजा 2 में कि वो फ्रीडम को मिस करती है तो उसको फ्रीडम जो है प्यारा लगता है, इसलिए उसे कहीं ना कहीं ये भी लगता है कि उसकी मदर उसे कंट्रोल करती रहती है, है ना। साइलेंस जो है गोल्डन इसलिए क्योंकि बार बार मदर कुछ ना कुछ पॉइंट आउट करती है तो उसे एक तरह लगता है कि देयर इज़ नो साइलेंस, उसको साइलेंस जो है मिसिंग लगता है, तो इसलिए उसको साइलेंस जो है ना बहुत प्रीशियस लगता है कि साइलेंस होना चाहिए।
वैसे भी वो because bar bar point out होती है चीज़ों के लिए, तो उसके मन में ये है कि अगर उसके पेरेंट्स ना होते, वो अनाथ होती, तो she must have got that freedom, उसको उस तरह का वो फ्रीडम मिला होता और उसकी लाइफ में उस तरह जो है वो शांति होती, उसे कोई बार बार पॉइंट आउट नहीं करता। ठीक है, तो poetic devices देख लेते हैं। सबसे पहले anaphora, फर्स्ट टू लाइन्स आप देखिए, did you, did you, so same word से ही स्टार्ट हो रही है तो anaphora है। Then metaphor अगेन, उसने अपने आप को बोला I am an orphan, directly अपने आप को orphan बोला, कोई एज और लाइक नहीं है, तो बस metaphor यहाँ पर है। Then repetition, Amanda जो वर्ड है फर्स्ट और सेकंड स्टेंजा में बार बार आया है। So these are the three poetic devices in these two stanzas. So far हमने वन टू फोर स्टेंजास किए हैं पोएम amanda के, और हमने देखा है कि कैसे मदर बात बात पर उसको पॉइंट आउट करती है और कैसे amanda जो है कॉन्स्टेंटली फ्रीडम के लिए क्रेव करती है और अपने मन में कितना कुछ सोचती है। So we are now on stanza five and six. Don't eat that chocolate Amanda, remember your acne Amanda. अब मदर जो है उसे वो खाने पीने की चीज़ों के लिए भी पॉइंट आउट करती है कि क्या उसे खाना चाहिए और क्या नहीं खाना चाहिए। तो अभी यहाँ पर मदर जो है उसको चॉकलेट खाने से रोक रही है और उसको क्या याद दिला रही है, उसका एक्ने याद दिला रही है। एक्ने पिंपल्स वगैरह जो हो जाते हैं फेस पे, कि अपना एक्ने याद करो, तुम ये चॉकलेट मत खाओ because उससे क्या हो सकता है, एक्ने हो सकता है। Will you please look at me when I am speaking to you Amanda. अब मदर क्या कह रही है कि क्या तुम मेरी तरफ देखोगी जब मैं तुमसे बात कर रही हूँ। इन अ वे आप कह सकते हो कि मे बी जब amanda की मदर उसे कॉन्स्टेंटली डांट रही है तो amanda जो है वो अपनी मदर की तरफ नहीं देखती है, मे बी वो अपना हेड नीचे की तरफ करके बैठ जाती है। तो अब मदर को ये भी अच्छा नहीं लग रहा है, she wants कि जब वो उससे बात कर रही है तो वो उसकी तरफ देखे। Now let's see कि अब amanda ये सब सुन के मन में क्या सोचती है। I am Rapunzel, I have not a care, कि मैं जो हूँ rapunzel हूँ और मेरे पास कोई भी चीज़ नहीं है जिसकी मैं फ़िक्र करूँ। Now rapunzel कौन है? It's a famous character in the fairy tales, है ना, and she has very beautiful golden hair. तो अपने आप को वो rapunzel इमेजिन कर रही है, वो इसलिए इमेजिन कर रही है कि वो जो है she lives in a castle, एक अच्छे से महल में रहती है और उसको किसी चीज़ की परवाह करने की ज़रूरत नहीं है। Life in a tower is tranquil and rare. Tower क्या है, ये साइड में इमेज में दिखाया है, है ना। तो जो लाइफ है टावर्स में, जो कासल्स होते हैं वहाँ पर जो लाइफ है बड़ी ट्रैंक्विल, शांत होती है एंड रेयर, रेयर अनकॉमन है, जो नॉर्मल लोगों जैसी लाइफ नहीं है, एक अच्छी लाइफ है जो मिलना भी बहुत मुश्किल है। I will certainly never let down my bright hair, कि मैं तो कभी भी अपने ब्राइट हेयर को नीचे की तरफ नहीं लटकाऊंगी। अब ये कहने का क्या मतलब है, rapunzel जो है उसके काफ़ी लॉन्ग हेयर हैं और वो अपने हेयर को जो है टावर से नीचे जब हैंग करती है या लटकाती है तो उन उसके हेयर के ऊपर चढ़कर कोई भी उस तक पहुँच सकता है, जस्ट लाइक एक रोप के ऊपर चढ़कर आता है कोई ऊपर। लेकिन amanda क्या चाहती है कि उसके पास कोई ना आए। वो rapunzel तो बनना चाहती है लेकिन rapunzel की तरह अपने हेयर को नीचे नहीं लटकाना चाहती टावर से, सो दैट उस तक कोई पहुँच ना पाए। She wants to live alone, अकेले रहना चाहती है क्योंकि उसको लाइफ में क्या चाहिए, शांति चाहिए। She wants freedom also. ठीक है, सो poetic devices अब यहाँ पर जो देखें, सबसे पहले तो Allusion, फेमस रेफरेंस यहाँ लिया है rapunzel का। देन metaphor अगेन, यहाँ पर amanda ने खुद को क्या बोला है, rapunzel बोला है, metaphor आ गया यहाँ पे। Then repetition, first three, first two lines में आप देखो amanda amanda, देन अगेन यहाँ पर नेक्स्ट लाइन के बाद भी क्या है, amanda है, तो amanda की repetition हो रही है। Then comes alliteration, life in a tower is tranquil and rare. तो यहाँ पर आपको नज़र आ रहा है क्लियरली टावर ट्रैंक्विल, ठीक है, तो यहाँ पर alliteration है। We are on the final stanza of poem Amanda. Previous stanzas में हमने देखा मदर जो है कैसे उसे पॉइंट आउट करती है amanda को बात बात पर, और amanda जो है इन सब चीज़ों से कहीं ना कहीं परेशान है, तो इसलिए वो फ्रीडम चाहती है। तो फाइनल स्टेंजा आप देखते हैं, stop that sulking at once Amanda. अब मदर क्या कह रही है amanda से कि ये जो तुम बेकार मूड में बैठी हो, परेशान उदास बैठी हो, इस तरह से बैठना बंद करो। You are always so moody Amanda, कि तुम तो बहुत ज़्यादा अनस्टेबल हो, तुम्हारा तो मूड ही स्टेबल नहीं रहता है, तुम बात बात पर सैड वगैरह हो जाती हो, तो इस तरह से रहना बंद करो। Anyone would think that I nagged at you Amanda, कि कोई भी तुम्हारा इस तरह का मूड देखकर यही सोचेगा कि शायद मैं तुम्हें लगातार हरास करती हूँ। नैग्ड हरास करना, परेशान करना। तो मदर का डोमिनेटिंग नेचर आपको यहाँ पर नज़र आ रहा है। देखो उसको खाने पीने के लिए या काम के लिए हर चीज़ के लिए टोका जाता है, और यहाँ तक कि अब वो किस मूड में है वो मूड भी उसको मेंटेन करने नहीं दिया जाता, और उसको क्या कहा जाता है कि जिस तरह से मतलब कि इस तरह से रहना बंद करें, मतलब बिहेवियर भी उसको चेंज करने के लिए कहा जाता है। Means there is no freedom, उसको बस हर बात के लिए पॉइंट आउट किया जा रहा है। तो amanda को इसीलिए मतलब कहीं ना कहीं लगता है कि उसके पास फ्रीडम नहीं है और वो कॉन्स्टेंटली वो फ्रीडम चाहती है। ठीक है, तो यहाँ मदर का एक डोमिनेटिंग नेचर आपको नज़र आ रहा है। तो poetic devices जो यहाँ पर है, repetition, amanda वर्ड की repetition आपको दिखती है, and then alliteration. First line अगर हम देखें, stop that sulking, S S sound यहाँ पर आपको क्लियरली नज़र आ रही है। So with this the explanation of this poem is over.